हे गाइस, Internet Se Sikho में आप सबों का स्वागत करता हूं। मैं सुजीत कुमार पंडित। दोस्तों, तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी में जिन कैंडिडेट्स ने B.A part थर्ड का रिजल्ट के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, उनका जो है रिजल्ट घोषित हो चुका है और उसे रिजल्ट किस तरह से देखने हैं वो मैं आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। और दोस्तों, आपको रिजल्ट जो है अपने TR सीट पे देखना होगा और वो TR सीट कहाँ उपलब्ध होगा मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो चलते हैं इसके ऑफिशियली पहले, सबसे पहले मैं आपको ऑफिशियली इसकी जो पेपर अनाउंसमेंट हुई थी रिजल्ट के बारे में, मैं आपको उस पेपर के बारे में मैं कुछ आपको रिपोर्ट देना चाहता हूँ। और उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि TR क्या है और TR में किस तरह से आपको अपना रिजल्ट देखना है। तो मैं आपको ये TR का जो ये दिया हुआ है, आपको थंबनेल में दिया हुआ है, ये TR सीट है। जी हाँ दोस्तों, ये TR सीट कहाँ उपलब्ध होगा वो मैं आपको पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबा देंगे ताकि जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ वो आप तक सीधे पहुँच सकेगा और सबसे पहले आप हर न्यूज़ की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। और जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख सकते हैं कि तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी स्नातक B.A part थर्ड का रिजल्ट हुआ घोषित और TR क्या है ये जाने। आपको मैं आपको TR के बारे में देने वाला हूँ जानकारी और TR में किस तरह से रिजल्ट देखने हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो चलते हैं पहले इसकी जो पेपर में अनाउंसमेंट हुई थी रिजल्ट के बारे में मैं आपको वो पेपर दिखा देता हूँ। उसके बाद मैं आपको TR के TR के बारे में मैं आपको बताऊँगा और TR का फुल फॉर्म क्या है वो भी मैं आपको क्लियर कर दूँगा। तो चलते हैं इसके पहले पेपर कटिंग पे। तो दोस्तों, पेपर कटिंग पे जाने से पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर देना देना चाहता हूँ कि जो भी कैंडिडेट्स ने हमारे इस वीडियो को नहीं देखा है उस वो इस वीडियो को ज़रूर देख लेंगे। जो भी मैंने ये वीडियो डाला हुआ है उस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखेंगे। जो कैंडिडेट बिहार पुलिस में रुचि रख, रख रखते हैं, जो चालक पद के लिए अभी वैकेंसी आई हुई है, वो इस वीडियो को देख करके अप, अपना सारे डॉक्यूमेंट्स और इस पीडीएफ फाइल को इसमें मैंने अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है। आप उस लिंक पे जा करके उस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके आप बिहार पुलिस की जो चालक पद की जो वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में इस वीडियो में बताया गया है। और जो बावन हज़ार बम्पर भर्तियां पंचायती राज विभाग में आने वाली है वो इस वीडियो में मैंने इसके बारे में भी इस वीडियो में बताया हुआ है। और जो बेल्ट्रॉन कर्मचारी हैं, जी हाँ दोस्तों, जो बेल्ट्रॉन के कर्मी हैं उनके लिए सब सबसे बड़ी खुशखबरी आई हुई है। और वो खुशखबरी जो है इस वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि डाटा एंट्री ऑपरेटर और कंप्यूटर ऑपरेटर की जो है संविदा कर्मियों की जो है सेवा जो है स्थायी रूप से करने वाली है और वो भी दीपावली से पहले इसकी अस्थायी कर दी जाएगी। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को, इस सभी वीडियो को आप लोग ज़रूर एक बार देखेंगे और जो है जो भी जानकारी है इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो चलते हैं सब इसके पेपर कटिंग पे मैं आपको ले चलता हूँ, जो मैंने तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी के लिए जो वीडियो बनाया हुआ है, जो मैंने पिछली वीडियो में भी बताया हुआ है और उसमें भी इस वीडियो में भी मैं आपको थोड़ा क्लियर कर दूँगा जो कि पेपर कटिंग में दिया हुआ है और किस किस तरह से उसको देखने वो भी मैं आपको बता दूँगा। तो चलते हैं इसके पेपर कटिंग पे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये हिंदुस्तान पेपर से लिया गया न्यूज़ है और इसमें आपको दिया गया है कि देखिए स्नातक आर्ट्स का रिजल्ट जारी। जी हाँ दोस्तों, स्नातक आर्ट्स का रिजल्ट जारी हो चुका है और तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय ने जो बुधवार को स्नातक आर्ट्स, जी हाँ दोस्तों, बुधवार को ही इसकी जो है रिजल्ट घोषित कर दी गई है और इसमें जो आर्ट्स की रिजल्ट घोषित की गई है और इसकी जानकारी जो है परीक्षा नियंत्रक जो अरुण कुमार सिंह जी हैं उन्होंने दी है और उन्होंने बताया कि S M college, Marwari college, T N B college से संपर्क कर उसे टी आर, जी हाँ दोस्तों, इसी के बारे में मैंने आपको इस इस वीडियो में ये वीडियो बना रहा हूँ कि TR क्या है। तो TR का जो फुल फॉर्म मैंने बताया था कि TR का फुल फॉर्म जो है टेबुलेशन रजिस्टर। जी हाँ दोस्तों, टेबुलेशन रजिस्टर इसका फुल फॉर्म, TR का फुल फॉर्म होता है टेबुल जो है टेबुलेशन रजिस्टर। जी हाँ दोस्तों, टेबुलेशन रजिस्टर इसका जो है TR नंबर है और ये उपलब्ध करा दिया गया है आपके जो भी कैंडिडेट्स जिस कॉलेज में बिलोंग रखते हैं उनके कॉलेज में जो है TR सीट उपलब्ध करा दिया गया है। आप उस TR सीट को देख करके आप अपना रिजल्ट की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलते हैं TR सीट क्या है, TR सीट के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो देख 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 सकते हैं दोस्तों, ये आपको ऊपर की ओर दिखाई दे रहा होगा आपको TNBU, जी हाँ, TNBU Bhagalpur, ये टेबुलेशन रजिस्टर लिखा हुआ है आपका। टेबुलेशन रजिस्टर इसी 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 चीज़ को टेबुलेशन रजिस्टर कहा जाता है। और आप देख सकते हैं कि bachelor arts honours part third 2019 का रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, इसी तरह का जो है आपको अपने कॉलेज में TR सीट उपलब्ध कराया जा गया है और आप अपने TR सीट को देख करके आप अपना रिजल्ट की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें रोल नंबर, नाम, honours part one, part two, part third और उसके बाद सब्सिडी के लिए part one, part two, compulsory के लिए सारा चीज़ के बारे में दिया गया है। जो भी कैंडिडेट्स हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें सन्नी कुमार ठाकुर, जी हाँ दोस्तों, ये सन्नी कुमार ठाकुर का पार्ट वन में कितना आया हुआ है वो सारा चीज़ दिया गया है। और उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट, सारे जो भी आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट वाइज के बारे में आपको सारे नॉलेज इसमें दी गई है। और अगर आप इसमें देख सकते हैं रिजल्ट रिमार्क, रिजल्ट रिमार्क में अगर आप फेल हैं तो आपको किसी भी जो है विषय में आपको हो सकता है प्रमोटेड हुआ हुआ, आप फेल हुए होंगे तो प्रमोटेड हुए हैं और उस प्रमोटेड के जो है आप एग्ज़ाम देंगे। जो अगर पास किए होंगे तो वो सेकंड डिवीज़न देखिए लिखा हुआ है, second class second class, first class, second class. अगर आप पास किए हुए हैं तो इसी तरह से आपका जो है रिजल्ट रिमार्क के बारे में आपको दिया गया हुआ। तो आप अपने कॉलेज में जा करके, आप अपने कॉलेज में जा करके जो भी आपका वहाँ पे कर्मचारी होंगे, जो भी कर्मचारी होंगे उस कर्मचारी से आप बात करके आप अपना टी आर सीट में आप अपना रोल नंबर देख करके, नाम देख करके, ऑनर्स देख करके या और रजिस्ट्रेशन नंबर देख करके आप अपना रिजल्ट को प्राप्त कर सकते हैं। और उसकी जो आप हार्ड कॉपी से, हार्ड कॉपी को जो है सॉफ्ट कॉपी या फ़ोटो स्टेट करके आप अपने पास या फ़ोटो खींच करके आप अपने पास रख सकते हैं। जैसे ही इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन आती है और ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी लिंक जैसे ही जारी होती है तो मैं आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से मैं आपको उसकी जानकारी दे दूंगा। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि जो भी कैंडिडेट्स इसके रिजल्ट के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, पार्ट थर्ड के रिजल्ट के लिए इंतज़ार, आर्ट्स पार्ट थर्ड के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, वो इस रिजल्ट को देख सकें और अपना टी आर रजिस्टर यानी टेबुलेशन रजिस्टर में जा कर के आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो दोस्तों, आप, आपको पूरी जानकारी मिल चुकी होगी कि टी आर सीट क्या है और टी आर जो आपको मैंने बताया टेबुलेशन रजिस्टर, जी हाँ दोस्तों, टेबुलेशन रजिस्टर। तो अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई असुविधा होती है तो आप हमसे डायरेक्टली जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सबों का धन्यवाद।